नमस्कार दोस्तों, crime tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूं सुप्रतिम बनर्जी। पटियाला में पिछले महीने 26 तारीख को यानी 26 जुलाई को डबल मर्डर की एक दहलाने वाली वारदात हुई थी। एक घर में दिन के वक्त में कातिल घुस आए थे और उन्होंने उस घर में रहने वाली महिला जिनकी उम्र तकरीबन 50 साल की थी और उनका जवान बेटा जिसकी उम्र तकरीबन यही कोई 25 साल के आसपास रही होगी, माँ बेटे दोनों को बेरहमी से चाकुओं से वार कर मौत के घाट उतार दिया था। और इन दोनों की हत्या करने के साथ साथ कातिल उस घर में जो भी कीमती चीज़ें थी, चाहे वो रुपए पैसे हो यानी कैश और जेवरात वगैरह, वो सारी चीज़ें लूट कर वहाँ से फरार हो गए थे। इस परिवार के जो गृह स्वामी हैं, यानी परिवार तीन लोगों का है, जो परिवार के मुखिया हैं उनका नाम है गुरमुख सिंह। वो गवर्नमेंट सर्वेंट थे, वहाँ से रिटायर होने के बाद वो अपना कुछ प्राइवेट जॉब करते थे, काम करते थे। तो वो जब उस काम से लौट कर अपने घर आए तो उन्होंने देखा कि घर में उनकी पत्नी और बेटे का कत्ल हो चुका है। पत्नी का नाम जसवीर कौर था, उम्र 50 साल, और बेटा जिसकी हत्या कर दी गई थी उसका नाम था हरविंदर सिंह उर्फ जग्गी। तो बहुत ही दहलाने वाली घटना थी। पुलिस को जब इस घटना के बारे में पता चली तो पुलिस फौरन मौके पर पहुंची और पुलिस ने बड़ी बारीकी से सीन ऑफ क्राइम का मुआयना किया। पुलिस ने यह देखा कि घर में कोई फोर्सफुल एंट्री के निशान नहीं है, यानी कोई ऐसा आदमी जो इस परिवार को नहीं जानता है या ऐसे लोग जो इस परिवार से अनजान है वो ज़बरदस्ती घर में घुस आए हों, दरवाजे पर कोई चोट के निशान हो या तोड़े तोड़े जाने के निशान हो, ऐसा कुछ भी नहीं था। तो उस सीन ऑफ क्राइम को देखकर ये लग रहा था कि इस घटना के पीछे कोई जानकार जो है वो हो सकता है। एक इनिशियल इन्फॉर्मेशन तो ये थी, पुलिस को ऐसा लग रहा था। दूसरा, पुलिस ने देखा कि घर में लूटपाट हुई है और कीमती चीज़ें गायब हैं, अलमारी और उसके अलावा जो भी जगहें हैं पूरे मकान के अंदर, हर जगह से कुछ न कुछ कीमती चीज़ बटोरी गई है। तो ये भी देखकर पुलिस को ये लगने लगा कि हो सकता है कि कोई इंसाइडर, कोई इस परिवार का जानने वाला हो सकता है जिसको इस परिवार के बारे में बारीक से बारीक, छोटी से छोटी जानकारी पता है। असल में जब पुलिस ने जांच शुरू की तो गुरमुख सिंह ने यह बताया कि अब से कुछ समय पहले उन्होंने अपनी बेटी की शादी की थी और अब उनका जो बेटा है हरविंदर सिंह उर्फ जग्गी, उसे वो कनाडा भेजने वाले थे इसी अगस्त के महीने में। और ये दोनों चीज़ें, बेटी की शादी और बेटे को कनाडा भेजना, ये इंडिकेट करती है कि परिवार के पास उस समय लिक्विड कैश ज़रूर रहा होगा। और जिस समय पर यह घटना हुई थी वो टाइमिंग भी ये इशारा कर रही थी कि इस घटना के पीछे कोई परिवार का जानने वाला, कोई नोन बंदा जो है वो हो सकता है, या कातिल ऐसे होंगे जो इस परिवार को जानते होंगे। फिर फ्रेंडली एंट्री के निशान तो थे ही। तो पुलिस इन सारी बातों को ध्यान में रखकर मामले की तफ्तीश कर रही थी। पुलिस ने देखा कि दोनों लाशों को कातिलों ने हत्या करने के बाद बाथरूम के अंदर जो है वो डंप कर दिया था और साथ ही जो ड्राइंग रूम और दूसरी जगहों पर जो खून के निशान थे उसे पोंछ पाछ करके साफ करने की कोशिश की गई थी। ये सबूत मिटाने की भी एक कोशिश थी और साथ ही शायद ये भी कोशिश थी कि घर में अगर कोई आए तो वो फ़ौरन से या तुरंत जो है वो मर्डर के बारे में रियलाइज़ न कर पाए, थोड़ी देर बाद जब वो ढूंढे या बाथरूम में जाए तब जाकर उसे पता चले। तो जितना उसे वक्त लगेगा उतना उन कातिलों के लिए अपने आप को बचाने का और सुरक्षित रखने का एक मौका मिल जाएगा। शायद इस इरादे से भी उन्होंने वो सबूत मिटा दिए थे, खून के धब्बे वगैरह, और दोनों लाशों को बाथरूम के अंदर डंप कर दिया था, फेंक दिया था। तो ये सारी चीज़ें सीन ऑफ क्राइम से पुलिस को समझ में आई। पुलिस ने दोनों लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया और मामले की छानबीन शुरू कर दी। और जैसा कि मैंने आपको बताया, शुरू से ही पुलिस को ये शक था कि इस घटना में कोई ना कोई परिवार का नज़दीकी या जानने वाला हो सकता है और इसी बात को ध्यान में रखते हुए पुलिस ने तफ्तीश शुरू की। पुलिस ने जो मोबाइल फ़ोन का डंप डाटा है और परिवार और आसपास जो भी पड़ोसी हैं उनके मोबाइल नंबरों की पुलिस ने पड़ताल शुरू की, उनके लोकेशंस के बारे में जानकारी जुटाने की शुरुआत की और साथ ही पुलिस सीसीटीवी फुटेज की भी पड़ताल कर रही थी। और इसी कोशिश में पुलिस को एक और नौजवान के बारे में पता चला। ये नौजवान जो है इस घटना में मारी गई महिला जसवीर कौर की देवरानी का भांजा था, यानी जसवीर कौर की देवरानी उस नौजवान की मासी लगती थी, मौसी लगती थी। और ये जो नौजवान है ये जसवीर कौर और गुरमुख सिंह के घर में भी इनका आना जाना था, यानी जिस परिवार में हत्या की घटना हुई थी उस परिवार में भी इसका आना जाना था। अब ये जो लड़का है हरजीत सिंह, इसके बारे में जब पुलिस को जानकारी मिली तो पुलिस को लगा कि शायद ये लड़का हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से घटना को अंजाम दिया था पुलिस पहले से ही शक कर रही थी कि कोई परिवार का जानने वाला होगा। पुलिस ने जब सीसीटीवी फुटेज एग्जामिन किए तो पुलिस को कुछ एक फुटेज में कुछ इस तरह के संकेत या आप कह लें कि धुंधली तस्वीरें मिली जो हरजीत सिंह से रिजेंबल करती थी, मिलती जुलती थी। लेकिन पुलिस किसी नतीजे पर पहुंचने से पहले इस सस्पेक्टेड लड़के से पूछताछ करना चाहती थी, तो पुलिस ने हरजीत सिंह को पूछताछ के लिए बुलाया। हरजीत सिंह से जब पुलिस ने पूछा तो उसने सारी घटना से अनभिज्ञता जताई, कहा कि उसे कुछ भी नहीं मालूम कैसे हत्या हुई, किसने कर दी। लेकिन पुलिस ने उसे देखते ही पहचान लिया कि यही लड़का है जिसने कत्ल किया है। असल में पुलिस ने जब उसे बारीकी से देखा तो कुछ ऐसी बात उस लड़के में पुलिस ने नोटिस की जिसे देखने के बाद पुलिस का शक जो है वो यकीन में बदल गया। इसके बाद पुलिस ने वक्त नहीं गंवाया, बल्कि फौरन हरजीत सिंह को पुलिस ने पकड़ा, गिरफ्तार किया और फिर उसके साथ सख्ती से पूछताछ की। और जब सख्ती से पूछताछ हुई, चूँकि पुलिस कॉन्फिडेंट थी, तो हरजीत सिंह किसी तोते की तरह पूरी कहानी सुनाने लगा और उसने मान लिया कि उसने अकेले ही 50 साल की महिला, जिसे वो मौसी कहता था, जसवीर कौर, और उनके बेटे हरविंदर सिंह उर्फ जग्गी की हत्या कर दी। आपके मन में यह भी सवाल होगा कि एक अकेले लड़के ने दो दो लोगों की हत्या, और वो भी इतनी खामोशी से कि किसी को पता नहीं चला कैसे कर दी, तो उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। चूंकि ये इस लड़के का इनके परिवार में आना जाना था, तो 26 जुलाई को दिन के वक्त में जब उस लड़के को ये पता चल गया कि परिवार के जो मुखिया गुरमुख सिंह हैं वो काम पर जा चुके हैं, तो वो इनके घर पहुंचा और बहुत आराम से घर के अंदर दाखिल हो गया, क्योंकि परिवार के लोग जानते थे। ये मौसी मौसी कहता हुआ जसवीर कौर के पास आ गया। जसवीर कौर ने भी दरवाज़ा खोल दिया और इस तरह से उसकी फ्रेंडली एंट्री हो गई। दरवाजे पर कोई निशान या कोई मार्क नहीं छूटा, नहीं रहा। लेकिन इसके इरादे ठीक नहीं थे, इसके मन में चोर था, लूटपाट करने के लिए आया था, तो अपने साथ वो चाकू लेकर आया था। उसने ताबड़तोड़ अंदर आते ही जसवीर कौर पर वार करना शुरू कर दिया। एक के बाद एक बुजुर्ग महिला पर जब उसने कई घातक वार किए तो उनके गले से जितनी भी चीख निकल सकती थी वो चीख निकली, लेकिन फिर वो वहीं पर कोलैप्स होकर उसी ड्राइंग रूम में गिर गई। और जब जसवीर कौर नीचे गिर गई तो उनका जो बेटा है उसी मकान में रहने वाला, वो फर्स्ट फ्लोर में था। उसने अपनी माँ की आवाज़ सुनी और वो भागता हुआ नीचे आया। लेकिन नीचे आने के बाद जब उसने देखा कि उसी के दूर का रिश्तेदार या कज़न जो भी कह ले, हरजीत सिंह उसकी माँ पर चाकुओं से वार कर रहा है, तो उसने अपनी माँ को बचाने की कोशिश की और हरजीत सिंह से भिड़ गया। लेकिन ये भी उसके ज़िंदगी की आखिरी घड़ी साबित हुई। हरजीत ने जसवीर कौर को छोड़कर हरविंदर सिंह उर्फ जग्गी, जो उसका कज़न था, उस पर ताबड़तोड़ वार करना शुरू किया और ठीक जिस तरह से उसने उसकी माँ की जान ली थी, उसी तरह से उसके बेटे की भी जान ले ली। अब जो कि मैंने आपसे कहा कि दो दो लोगों की हत्या इसने कैसे की, सीक्वेंस तो आपने समझ लिया। असल में ये जो हर हरविंदर सिंह उर्फ जग्गी है, बेटा जिसकी हत्या हुई, वो नशे का आदी है और नशे का आदी होने की वजह से काफ़ी कमज़ोर है। उसका बॉडी टाइप जो है बड़ा फ्रजाइल है, कमज़ोर है और इसी वजह से वो इस कातिल लड़के से, हरजीत सिंह से मुकाबला नहीं कर सका। कितनी दुखद बात थी कि उसकी आंखों के सामने उसकी माँ की हत्या हो गई और जब खुद उसने अपनी माँ की जान बचाने की कोशिश की तो वो भी मारा गया। अब यही जग्गी, हरविंदर सिंह जग्गी, ये कुछ दिनों के बाद कनाडा जाने वाला था और वहाँ शायद वो सेटल होने की कोशिश करता, लेकिन सारे सपने जो है वो चकनाचूर हो गए, सांसों की डोर ही टूट गई, ज़िंदगी ही ख़त्म हो गई। और ये सब कुछ किया उसी के रिलेशन के एक दूसरे लड़के ने। हरजीत सिंह से पुलिस ने पूछा कि भाई तुमने ऐसा क्यों किया, तुम्हारे परिवार के लोग हैं, बात समझ में नहीं आई। तो उसका ये कहना था कि उसने बीएससी की पढ़ाई की है, लेकिन इसके बाद वो कई काफ़ी सालों से बेरोज़गार है और बहुत फ्रस्ट्रेटेड है। वो भी फॉरेन जाना चाहता है, विदेश में जाके सेटल होना चाहता है, लेकिन कोई वे आउट नहीं मिल रहा है, रुपए पैसे नहीं है उसके पास, इसलिए वो बहुत परेशान रहता है। इसी बीच चूंकि वो जसवीर कौर और गुरमुख सिंह का जो मकान है उसके पड़ोस में अपनी मौसी, जो जसवीर कौर की देवरानी है, उसके साथ रहा करता है, मौसी के घर में रहता है, तो उसे इनके परिवार के बारे में जानकारी थी और उसे ये पता था कि इस परिवार के पास लिक्विडिटी है, कैश की, रुपए पैसे हैं, क्योंकि उन्होंने अभी अपनी बेटी की शादी की है, बेटे को अगले महीने कनाडा भेजने वाले हैं। तो उसको लगा कि अगर वो इनके घर में घुसकर लूटपाट करने में कामयाब हो जाता है तो फिर उन पैसों से वो विदेश जा पाएगा। यानी इस लड़के को अपने सपनों की खातिर दूसरों के सपनों को तोड़ना, उन्हें कुचल देना गवारा लगा और उसने तय किया कि वो जसवीर कौर के घर में और गुरमुख सिंह के घर में धावा बोल के लूटपाट करेगा। और इसी प्लानिंग के तहत पहले उसने रेकी की थी और उसके बाद घर में घुसकर उसने माँ बेटे दोनों की हत्या की और लूटपाट करके फरार हो गया। खास बात यह है कि इस घटना को अंजाम देने के बाद वो सीसीटीवी कैमरे की निगाहों से बचने के लिए, दुनिया की नज़रों से छुपे होने के लिए उस घर की पिछली दीवार को फांद कर निकला रुपए पैसों के साथ और फिर वहीं से फरार होकर बगल में उसकी जो मासी का घर है वहाँ चला गया। लेकिन वो कहते हैं ना कि कातिल खुद को बेशक चालाक समझे, कोई ना कोई गलती तो कर ही जाता है। ऐसी दो गलतियां थी जिसकी वजह से वो पकड़ा गया। एक गलती तो यही थी कि कत्ल करने के बाद बेशक वो घर के पिछले दरवाजे की तरफ से दीवार फांद कर भागा हो, लेकिन कत्ल करने के लिए जब वो आ रहा था तब तो वो मेन डोर से आया था और गेस्ट की तरह आया था, तो वहाँ उसकी सीसीटीवी तस्वीरें कैद हो गई थी, जिसके बारे में शायद उसके दिमाग में आइडिया नहीं था या बात नहीं थी। तो इस वजह से भी पुलिस को उसके बारे में पता चल गया। और पुलिस कंफर्म क्यों हुई, जो मैंने आपसे कहा कि पुलिस ने उसे देखते ही पहचान लिया कि यही किलर है, यही कातिल है, तो उसका जवाब यह है कि उसके हाथ में चोट के और चाकू के कट मार्क्स थे, चाकू से कट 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 लग जाने के निशान थे। और कोई भी कातिल जब इस तरह से ताबड़तोड़ किसी धारदार हथियार से किसी पर हमला करता है तो ऐसा देखा गया है कि उस कातिल या हमलावर को भी चोट लगती है, क्योंकि बॉडी में कई बार हड्डियों से जाकर चाकू टकराता है, किसी टफ या हार्ड सरफेस से जाकर जब वो चाकू लगता है तो वो चाकू मुड़ जाता है और कई बार हत्या करने वाले या हमला करने वाले के हाथों में भी चोट लगती है। और यहाँ जो किलर लड़का था हरजीत सिंह, उसके हाथ में भी ठीक ठाक चोट लगी हुई थी, पट्टी बंधी हुई थी, और इसे देखकर पुलिस को ये यकीन हो गया कि इसी हरजीत सिंह ने ही कत्ल किया है। तो इस तरह से कत्ल तो जो कातिल लड़का है उसने अपने हिसाब से पूरे शातिराना तरीके से किया, लाखों रुपए लूटने में भी कामयाब रहा, लेकिन उसके इरादे जो है फाइनली कंप्लीट नहीं हो पाए, क्योंकि पुलिस ने कुछ जो सबूत थे, जिन दो सबूतों का मैंने जिक्र किया, इसके अलावा और भी एविडेंस पुलिस के पास है, इन सबूतों और सुरागों की बदौलत जो है हरजीत सिंह को पुलिस गिरफ्तार करने में कामयाब हो गई। तो ये थी पूरी कहानी जिसमें पुलिस ने बहुत शानदार इन्वेस्टिगेशन किया और महज 48 घंटे में एक कातिल लड़के को, जो उन्हीं का रिलेटिव था, उन्हें पकड़ लिया। प्रीवियस स्टोरी जो मैंने आप सबको सुनाई थी वो कहानी जो है केरल की थी, आप सबको याद होगा। इस स्टोरी को शम्स सर ने भी अपने तरीके से सुनाया है। उस स्टोरी में एक शख्स डेढ़ साल तक गायब था और फिर वो रहस्यमयी तरीके से मिला। क्या थी वो कहानी, अगर उसके बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर सुप्रतिम से सुनिए में आप उस कहानी को सर्च करके सुन सकते हैं। कुछ लोगों ने जो कमेंट किया है उनके नाम पढ़ता हूँ। राघवेंद्र तिवारी जी का कमेंट है, स्वागत आपका। इमरान खालिद साहब, इन्होंने भी कॉम्प्लीमेंट दिया है, बहुत धन्यवाद आपका। अंकित रेडू हमारे एक दर्शक हैं, उन्होंने भी अपनी बात रखी है। अशोक पटेल, रानी देवी जी, इनके इन इनका एक आईडी है, इन्होंने भी कमेंट किया है। B T S X India something के नाम से एक आईडी है, इन्होंने नाम नहीं लिखा है लेकिन सिर्फ थम्स अप भेजा है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। रामू कुमार ने भी अपनी बात रखी है, बहुत धन्यवाद। रीना, हाँ रीना राज लव के नाम से एक आईडी है, इन्होंने लिखा है hello sir, how are you, मैं बहुत अच्छा हूँ, thank you very much sir. आपकी वॉइस बहुत कम आती है। वन मैन के नाम से हमारे एक दर्शक है, उन्होंने ये कमेंट किया है। तो पता नहीं दोस्त, हमने तो माइक वगैरह चेक करके प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड किया है और बाकी दर्शकों ने वॉइस कम आने की इतनी ज़्यादा शिकायत नहीं की, तो मुझे लगता है कि एक बार आपको अपना मोबाइल फ़ोन जो है चेक करना चाहिए। मामूनी बोरगोहा रेगुलर कमेंट करती है, बहुत बहुत स्वागत आपका, बहुत धन्यवाद। मोहम्मद जावेद ने कमेंट किया है। अख्तर अली साहब यूट्यूब समथिंग के नाम से एक आईडी है, उन्होंने लिखा you are amazing sir, you always give us better plans to do crime. देखिए, हालांकि मैं जानता हूं कि आपने ये बिल्कुल मजाकिया लहजे में ही बात कही होगी, लेकिन मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा कि जिसकी सोच जैसी होती है ना, वो चीज़ों से उसी तरह का मैसेज रिसीव करता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपकी सोच क्रिमिनल माइंडेड है, आप तो मजाक से कह रहे हैं, लेकिन जो क्रिमिनल माइंडेड लोग होंगे वो इससे क्राइम करने के तौर तरीके ढूंढेंगे, लेकिन जो समझदार होंगे और जो अपराध से बचना और ख़ुद को सुरक्षित रहना चाह, चाहते होंगे, वो इस तरह की कहानियों और वाक्यों को सुनकर अपराध से बचने का जो तरीका है वो नहीं ढूंढेंगे, बल्कि अपराध करने से ही अपने आप को रोकेंगे। तो ये होता है मैसेज लेने की बात। ऑब्वियसली यहाँ crime tak के प्लेटफॉर्म से हम ये चाहते हैं कि लोग कम से कम अपराधों में शामिल हो, क्योंकि अपराध जो है वो कभी किसी का सगा नहीं होता और उसको करने वाले शख्स को आखिरकार नुकसान ही होता है। सूर्य मनोरम मोहन राम या मनोरम के नाम से एक हमारे दर्शक हैं, उन्होंने भी कमेंट किया है, thank you very much. Sujata सारा अब्राहम ने भी कमेंट किया है, बहुत धन्यवाद आपका। और इसके अलावा राधा रवि शुक्ला जी कमेंट करती हैं, बहुत धन्यवाद। भुवन खंडेलवाल जी, गिरीश पांचाल और मनीष कुमार मांडवी। और भी बहुत सारे दर्शकों ने कमेंट किया है, मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सबका कमेंट एक बार मैं नहीं पढ़ सकता, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि सारे कमेंट्स मैं पर्सनली पढ़ता हूँ, ये बात मैं आप सबको एश्योर करना चाहता हूँ। मैं फिर हाजिर हूँ किसी और कहानी, किसी और वाक़ई के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।